नमस्कार मैं पूजा यादवर आप देख रहे हैं अर्थप्रकाश टीवी स्वागत है खबरे सुपर फास्ट में सबसे पहले लेकर हाजिर हूँ आपके लिए हर्याना पंचाब हिमाचल और देश की कुछ ताजा खबरे जनता कफ्यू को लेकर जनता सजग लोगों ने खुद को अपने घर में किया पंद इटली में फसे भारतियों को वापस लाने के लिए शनिवार रवाना होगा है एर इंजिया का विमान रविवार करेगा दिल्ली वापसी रेलवे बोट की ओर से होए जारी आदेश के मुताबिक रविवार को 2400 ट्रेने रद आई आसी टीसी अलर्ट ट्रेन में चाय नाश्टा वा भोजन बंद दो विमान कमपनियां इंजिगो और गो एर भी जनता कर्फ्यू के समथन में उत्री कोरोना वाइरस को लेकर चंडीगर प्रशासर नेक कमर कसली है मंदीरों में छिड़काव किया जा रहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जनता कर्फ्यू को लेकर लोगों ने घर में रहने का मन बना लिया है उनका मानना है कि कोरोना जैसी महामारी से निपतने के लिए जनता की भागेदारी जरूरी है हम पूरी तरह से जनता कर्फ्यू के साथ है पंजाब में एक और पॉजिटिव केस संक्रीमत मरीज की संख्या हुई साथ एक ही हो चुकी है मौत पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टेन अमरिंदर सिंग ने कोरोना को लेकर एनाराई के पंजाब में आने से रोकने की जरूरत बताई उन्होंने कहा कि इसके लिए अंतरास्ट्रे हवाई उडानों पर रोक लगे कोरोना से जंग लडने को तैयार हर्याना धारा एक सो चोवालेस लागू अभी तक छे केस पॉजिटिव राजसभा सदस्य दिपेंदर हुदा आइसोलेशन पर गाईका कनिका कपूर के संपर्क में आये दुश्यन सिंग से मिले थे कोरोना वायरस मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल थांडा में तीन ओपीजी बंद एमेर्जेंसी सेवाएं ही देने पर विचार कोरोना वायरस वार्षिक परिक्षाय स्थगित जिला कांगडा में कारले बंद नीजी बसों पर भी लगी रोक अब तक के लिए इतना है फिर लोटूंगे आपके लिए देश प्रदेश की कुछ ताजा खबरे लेकर तब तक देखते रहें अर्थप्रकाश टीवी ताजा अपडेट्स के लिए अर्थप्रकाश टीवी को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें